बाणगंगा मेला, बाणगंगा मेला लगता है अपने विराटनगर उदयपुर के अंदर, ठीक है। फिर सेकंड आता है अपना गोमती सागर मेला। गोमती सागर मेला अपने आता है झालरापाटन, पशु मेला मालवी नस्ल का, ठीक है। फिर तीसरा अपने मातृकुंडिया मेला। मातृकुंडिया मेला चित्तौड़गढ़ राजस्थान का इतिहास, मातृकुंडिया मेला। फिर चौथा अपने आता है नक्की झील मेला। नक्की झील मेला माउंट आबू के अंदर और ये सिरोही के अंदर लगता है। फिर अपना आता है गौतमेश्वर मेला। गौतमेश्वर मेला अपने अरनोद प्रतापगढ़ के अंदर आता है, ठीक है। अब आता है अपने हिजरी कैलेंडर। हिजरी कैलेंडर क्या है कि हिजरी कैलेंडर के अंदर अपने हिजरी कैलेंडर के अपने कौन कौन से महीने आते हैं वो देख लेते हैं। तो जैसे कि इसके अंदर आते हैं सबसे पहले मुहर्रम। मुहर्रम के बाद में आता है अपना सफ़र। सफ़र के बाद में आता है अपने रबी उल अव्वल। अव्वल मतलब पहला होता है, सानी मतलब दूसरा होता है, ठीक है। फिर आता है अपने रबी उस सानी। फिर आता है अपने पांचवे के अंदर जमात, जमात उल अव्वल, और छठे के अंदर आता है अपना जमात उस सानी, ठीक है। फिर आता है अपने सातवें पे राजवीर का रज्जब और राजवीर सिंह का सबान। फिर आता है अपने रमज़ान और फिर आता है सवाल। रमज़ान के बाद में सवाल करते हैं इसलिए सवाल। फिर जिलकाद और जिलहिज आते हैं। तो अपने फेस्टिवल ऑफ रमज़ान, रमज़ान के फेस्टिवल कौन कौन से हैं देख लेते हैं। तो जैसे कि रमज़ान महीना है, रमज़ान महीने के फेस्टिवल अपने जो आते हैं वो है कि रमज़ान जो है उसको क्या माना जाता है, सबसे पवित्र माना जाता है, सबसे पवित्र माना जाता है। और इस दिन क्या, इस टाइम पे क्या करते हैं, रोज़े करते हैं। और इसकी जो सत्ताईस तारीख है, सत्ताईस तारीख को सब ए कद्र मनाया जाता है, मतलब कुरान शरीफ को मनाया जाता है, कुरान शरीफ को मनाया जाता है। फिर आता है अपने सवाल।
तो अपन सबसे पहले मुहर्रम से ही शुरू कर देते हैं। जैसे मुहर्रम मुहर्रम के जो फेस्टिवल्स आते हैं तो मुहर्रम को अंदर क्या होता है कि दस तारीख को, मुहर्रम की दस तारीख को हुसैन हुसैन के करबला के युद्ध में शहीद हुआ था हुसैन। करबला का जो युद्ध है उसमें शहीद हो गया था हुसैन, और हुसैन की याद के अंदर ताजिए निकाले जाते हैं। क्या निकाले जाते हैं? ताजिए निकाले जाते हैं हुसैन की याद में। हुसैन पैगंबर साहब के दोहिते थे। ये पैगंबर साहब का क्या था? दोहिता था। और सतिया, फिर सत्ताईस तारीख को, सत्ताईस तारीख दस को तो हो गई, फिर सत्ताईस तारीख को क्या होता है अपने गलियाकोट डूंगरपुर के अंदर सैयद फ़खरुद्दीन सैयद फ़खरुद्दीन का उर्स लगता है। सैयद फ़खरुद्दीन का उर्स लगता है और इसके अंदर दाऊदी बोहरा संप्रदाय इसके अंदर से बिलोंग करता है, दाऊदी बोहरा संप्रदाय से सैयद फ़खरुद्दीन। फिर आता है अपने सफ़र महीना। सफ़र महीना के अंदर सिर्फ एक ही फेस्टिवल आता है बीस तारीख को, और इसके अंदर होता है चेहल्ला, चेहल्लम, मतलब हुसैन की चालीसा दिन बाद, हुसैन के चालीस, हुसैन के मर गया था उसके चालीस दिन बाद में ये चेहल्लम मनाया जाता है। और फेस्टिवल और रबी उल अव्वल, रबी उल अव्वल ये बाईस तारीख को ईद, तो ईद के अंदर अपना था मिला मिलादुल नबी, मिलादुल नबी और बावा फरात, बारह वफात, बारह वफात, तो पैगंबर मोहम्मद साहब की मृत्यु हुई थी इस दिन। तो पैगंबर मोहम्मद साहब, मोहम्मद साहब का जन्म हुआ था ईद मिला मिलादुल नबी को पैगंबर मोहम्मद साहब का जन्म हुआ था, मतलब दूत बने, मतलब दूत बनकर आए थे। और नबी, नबी के मतलब होता है खुशी, तो पैगंबर मोहम्मद साहब के जन्म होने की खुशी थी। और बावफरात, तो वफरात मतलब ऐसे तरह से दुखी, तो इसके अंदर मृत्यु हो गई थी। तो हमने जैसे कि फेस्टिवल है रबी उल अव्वल और रबी उल सानी, रबी, रबी उस सानी, इसके अंदर कोई फेस्टिवल नहीं आता। जमात उल अव्वल, इसके अंदर भी कोई फेस्टिवल नहीं आता है। तो जमात उस सानी, जमात उस सानी जमात उस सानी के अंदर आते आठ तारीख को। जमात उस सानी के अंदर अपने क्या है कि आठ तारीख को इनका फेस्टिवल आता है। जमात उस सानी के अंदर क्या हुआ था कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जन्म हुआ था फारस ईरान के अंदर संजरी गाँव में। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जन्म हुआ था फारस ईरान के अंदर और संजरी गाँव के अंदर। और ये आए थे पृथ्वीराज चौहान के समय, पृथ्वीराज चौहान के समय आए थे और अजमेर के अंदर इसका मेन सेंटर है। और फेस्टिवल्स ऑफ सब रज्जब के फेस्टिवल्स, रज्जब के फेस्टिवल्स क्या हैं कि जैसे कि रज्जब के फेस्टिवल्स एक तारीख से छः तारीख तक ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स लगता है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स लगता है इस दिन रजब के दिन। और छः तारीख को, छः तारीख को कुल की रस्म बोलते हैं, कुल की रस्म बोलते हैं। और आठ तारीख को, आठ तारीख को बड़े कुल की रस्म बोलते हैं, बड़े कुल की रस्म बोलते हैं आठ तारीख को। और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की उर्स लगता है अजमेर के अंदर और उर्स की स्टार्टिंग गौरी परिवार से होती है, गौरी परिवार से उर्स की स्टार्टिंग होती है। और सत्ताईस तारीख को सबे मेराज, आठ, आठ तो हो गई, फिर सत्ताईस, सत्ताईस तारीख को इनके आती है सब, सब ए मेराज। सब ए मेराज, सब का मतलब तो होता है अपने रात, ठीक है, मेराज का मतलब होता है उड़ना। तो भगवान वह रात जो ऊपर की तरफ गए थे, ऊपर की तरफ गए थे, तो यह वह रात है जब पैगंबर मोहम्मद साहब की अल्लाह से मुलाकात हुई थी, अल्लाह से मुलाकात हुई थी सब ए मेराज के अंदर। फिर आती है सबान। तो सबान के अंदर क्या हुआ था कि जैसे एक साबान मंथ है, साबान मंथ के चौदह तारीख को सब ए साबान मंथ के चौदह तारीख को सब ए बारात हुई थी, सब ए बारात। सब ए बारात के अंदर क्या होता है, सब तो अपने रात होता ही है, बारात, बारात मतलब बरी करने, बरी करने से बना है, तो मतलब माफ़ करने से बना है, बरी करने से। तो बुरे कर्मों के लिए अल्लाह से माफ़ी मांगी थी सबे बारात के दिन। फिर आते हैं इनके फेस्टिवल्स ऑफ सव्वाल, सव्वाल के फेस्टिवल्स। सव्वाल के फेस्टिवल्स के अंदर क्या होता है कि पहली तारीख को इसके अंदर ईद उल फितर, ईद उल फितर, इसके अंदर मीठी ईद, मीठी ईद और सिवैयाँ की ईद मनाई जाती है, ठीक है, भाईचारे का त्यौहार है।
भाईचारे का त्यौहार है। फिर आता है अपने जिलका, जिलकाद के अंदर कोई त्यौहार नहीं होता। और फिर जिलहिज, जिलकाद के अंदर कोई त्यौहार नहीं होता। और जिलहिज, जिलहिज के अंदर हज यात्रा निकलती है। जिलहिज के अंदर हज यात्रा निकलती है मक्का और मदीना के अंदर। मक्का मदीना कहाँ है? सऊदी अरब के अंदर है। और दस तारीख को ईद उल अजहा, दस तारीख को ईद उल अजहा, जहाँ पे क्या होता है कि अजहा, अजहा मतलब होता है बकरा, अजहा मतलब होता है बकरा। तो बकर ईद होती है ईद उल अजहा को जिलहिज के अंदर, जिलहिज के महीने में। आता अब आता है डिफरेंस बिटवीन यहूदी, ईसाई और इस्लाम के बीच में क्या अंतर है। देखो ये क्या ऐसे है कि जैसे कि यहूदी, ईसाई और इस्लाम, यहूदी जो होते हैं, यहूदी जो होते हैं वो मोजेस को मानते हैं, मोजेस मूसा को मानते हैं, ठीक है। और ईसाई जो होते हैं, ईसाई वो भगवान एक निराकार, ये सब क्या है कि ये सब लोग के एक एक ये सब जो तीनों हैं उनके अंदर कॉमन बात यह है कि ये सब लोग भगवान को एक निराकार रूप मानते हैं, ठीक है। और ये कोई एक अब भगवान का निराकार रूप है तो कोई होली बुक को ये फॉलो करते हैं और भगवान इनका मैसेंजर भेजता है, मैसेज करने वाला भेजता है, इनको मानते हैं। मोजेस, मोजेस ये क्या है कि ओल्ड टेस्टामेंट है, ओल्ड टेस्टामेंट है और सप्ताह में एक दिन सबसे अच्छा होता है और उस दिन मंदिर जाना होता है, ठीक है। मोजेस सप्ताह में एक दिन अच्छा होता है और उस दिन मंदिर जाते हैं और वो वार इनका है शनिवार। इसी तरह ईसाई हैं, ईसाई मानते हैं जीसस को, ठीक है, और ये बाइबल को फॉलो करते हैं, बाइबल को। और सप्ताह में एक दिन होता है वो पवित्र मानते हैं, वो रविवार को मानते हैं, ठीक है। तीनों अपना पवित्र स्थान तीनों के बाद में देखेंगे। फिर आते हैं इस्लाम, इस्लाम के अंदर आते हैं पैगंबर साहब, पैगंबर मोहम्मद साहब, ठीक है। और ये कुरान को पवित्र मानते हैं और इनके लिए शुक्रवार पवित्र होता है, शुभ दिन का सप्ताह माना जाता है। और तीनों अपना जो पवित्र स्थान है वो यरूशलेम को मानते हैं, यरूशलेम को मानते हैं। अब पैगंबर मोहम्मद साहब इस्लाम के इस्लाम के पैगंबर मोहम्मद साहब ये क्या है कि रिलीजियस हेड थे, रिलीजियस हेड थे और एक होता है पॉलिटिकल हेड, एक होता है रिलीजियस हेड, एक होता है पॉलिटिकल हेड। पॉलिटिकल हेड मतलब दोनों पैगंबर साहब थे। और खिलाफ खलीफा पैगंबर साहब के बाद बनने वाला राजा, पैगंबर साहब के बाद में जो बनता है राजा उसे बोलते हैं खलीफा, ठीक है। और खलीफा की उपाधि के अंदर दो आए थे, एक तो अबू बकर और एक आया था अली। भाई खलीफा जैसे कि पहला पहला था अबू बकर जो कि deserving should be elected खलीफा और सुन्नी मुस्लिम। तो जैसे कि क्या किया कि इसके अंदर जो खलीफा अबू बकर आए तो वो डिजर्विंग वन, तो इसके अंदर जो कि मतलब डिजर्व करता है तो उसको उसको बनाया जाएगा अपने खलीफा की उपाधि। तो उसे सुन्नी सुन्नी इस्लाम फॉलो करने लगे। और फिर जो दूसरे लोग थे उन्होंने कहा कि अली बनेगा जो कि चौथी खलीफा बने। अली देखो पहला खलीफा बना अबू बकर जो कि डिजर्विंग वन था, दूसरा था उमर खलीफा, तीसरा था अपना उस्मान, उस्मान खलीफा बना। तो अली अली चौथे नाम पे तो blood related should be elected as a Khalifa. Shia तो इन्होंने शिया मुस्लिम इलेक्टेड वन, इलेक्टेड वाले सुन्नी और जो अपने क्या नाम है पैगंबर मोहम्मद साहब की गए ये ब्लड लाइन को फॉलो करते हैं वो हो गए शिया मुस्लिम। अब फेस्टिवल्स ऑफ क्रिश्चियन, क्रिश्चियन के जो फेस्टिवल्स होते हैं, पहला फेस्टिवल क्रिश्चियन का होता है कि वो अपने क्रिसमस डे मनाते हैं। क्रिसमस, और क्रिसमस डे होता है 25 दिसंबर को। ईसाइयों को ईसाई का जन्म हुआ था 25 दिसंबर को और इसी दिन मनाते हैं। और चार साल में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी प्रबोधन, उसी से अपने ज्ञान में कैलेंडर शुरू हुआ था। नव वर्ष एक जनवरी पंद्रह सौ तिरासी के अंदर एनलाइटन हुआ था और पोप ग्रेगरी थर्टीन के द्वारा ये ग्रेगोरियन कैलेंडर स्टार्ट हुआ था, पोप ग्रेगरी थर्टीन के द्वारा, ठीक है। चार बीसी के अंदर उनको ज्ञान प्राप्ति हुई थी, चार बीसी में ज्ञान प्राप्ति हुई थी। गुड फ्राइडे इनका फ्राइडे माना जाता है। गुड फ्राइडे के अंदर क्या होता है कि सूली पर लटकाया गया था इनको, सूली पर लटकाया गया था, इनकी मृत्यु हो गई थी। फिर उसके बाद में ईस्टर, ईस्टर क्या है कि जैसे कि रविवार को इनका हुआ पूरा पुनर्जन्म, ईस्टर के अंदर इनका पुनर्जन्म हुआ तो उसके 40 दिन बाद, 40 दिन बाद इन्होंने मनाया असेसेंस डे।
असेसेंस डे मनाया। असिस्टेंस डे चालीस दिन बाद में वापस स्वर्ग चले गए थे ये। चालीस दिन बाद में वापस ये स्वर्ग चले गए थे। ठीक है, अब ईस्टर ईस्टर जैसे कि ईस्टर से ठीक पहले वाला शुक्रवार जो होता है उसे गुड फ्राइडे कहते हैं। ईस्टर से ठीक पहले वाला शुक्रवार जो होता है उसे अपन बोलते हैं गुड फ्राइडे। 22 मार्च के बाद में पहली पूर्णिमा के रविवार को ईस्टर माना जाता है। जैसे कि 22 मार्च है, अभी मार्च गया है, वो पहली पूर्णिमा है, पहली पूर्णिमा को ईस्टर माना जाता है, अभी जो मार्च गई है उसके अंदर।